देखिए, जीवन की जो सबसे बड़ी खुशी है ये उस काम को करने में होती है जिसे लोग कहते हैं कि तुम ये काम बिल्कुल नहीं कर सकते। देखिए, आज है 26 मार्च और आज के वीडियो में टोटल 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक बने रहिए वीडियो में और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Teligram Cannel पे दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो की PDF मिल जाएगी। और देखिए, जो लोग नए हैं वो चैनल को Subscribe जरूर कर लेंगे और बेल आइकॉन प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले वीडियोस के सभी नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिलते रहें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के करंट प्रश्न को। देखिए, आज का पहला प्रश्न हमारा है कि हिसाशी टेकुची को हाल ही में किस कंपनी का नया मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अपॉइंट किया गया है। तो देखिए, जो आपके हिसाशी टेकुची है ये मारुति सुजुकी इंडिया के जो है नए एमडी और सीईओ के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। और देखिए, इनका जो कार्यकाल होगा ये 1 अप्रैल 2022 से 3 सालों का होगा। और आपको बता दूं, इन्होंने इस पद पर यानी कि एमडी और सीईओ के पद पर जो आपके केनिची आयुकावा हैं उनका स्थान लिया है। तो याद रखिएगा, हिसाशी टेकुची बन गए हैं मारुति सुजुकी इंडिया के नए एमडी और सीईओ। अगला कि हाल ही में किसे स्कॉटलैंड में रॉयल सोसाइटी ऑफ एडिनबर्ग के फेलो के, फेलो के रूप में जो है नामित किया गया है। तो देखिए, बहुत जाना माना नाम है किरण मजूमदार शाह का, ठीक है। इनको अभी हाल ही में रॉयल सोसाइटी ऑफ एडिनबर्ग के फेलो के रूप में जो है नामित किया गया है स्कॉटलैंड में। देखिए, जो आपकी किरण मजूमदार शाह हैं इनके बारे में बहुत बार पूछा गया है कि ये किस कंपनी की जो है एक तरीके से कहा जाए कार्यकारी अध्यक्ष हैं। तो देखिए, एक कंपनी है बायोकॉन, ठीक है, बायोकॉन और बायोकॉन बायोलॉजिक्स, इन दोनों की कार्यकारी अध्यक्ष हैं किरण मजूमदार शाह। इनको स्कॉटलैंड में रॉयल सोसाइटी ऑफ एडिनबर्ग के फेलो के रूप में चुना गया है और ये लगभग 1700 फेलो की रॉयल सोसाइटी ऑफ एडिनबर्ग की वर्तमान फेलोशिप में शामिल होंगी, जिन्हें स्कॉटलैंड में या फिर उनके साथ जो है काम करने वाले कुछ महान शोधकर्ताओं और चिकित्सकों के रूप में जो है पहचाना जाता है। अगला है कि सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड 2022 में गवर्नर ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसने जीता। देखिए, गवर्नर ऑफ द ईयर का पुरस्कार एक ऐसा पुरस्कार है हर साल वितरित होता है और हर साल एग्जाम में एग्जाम में जो है पूछा जाता है पूरे साल भर। तो 2022 का जो गवर्नर ऑफ द ईयर का पुरस्कार है ये मारियो मार्सेल को दिया गया है। और सवाल ये उठता है कि मारियो मार्सेल जो है ये किस बैंक के जो है यानी कि किस किस देश के सेंट्रल बैंक के गवर्नर हैं। देखिए, मारियो मार्सेल जो है ये सेंट्रल बैंक ऑफ चिली के गवर्नर हैं और चिली के सेंट्रल बैंक का नाम है बैंको सेंट्रल डी चिली, ठीक है। तो चिली का जो केंद्रीय बैंक है उसका नाम क्या है, बैंको सेंट्रल डी चिली। और जो भारत का यानी कि इंडिया का जो सेंट्रल बैंक है इसका नाम क्या है, इसका नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई।
देखिए, एग्जाम में बहुत बार प्रश्न पूछा पूछा गया है कि भारत के केंद्रीय बैंक का क्या नाम है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज जाते हैं, वो स्टेट बैंक और पता नहीं कौन कौन बैंक पे नाम डाल देते हैं। याद रखिएगा, बहुत सारे लोगों को पता होगा, एक दो लोगों को नहीं पता तो वो जान लें कि भारत का केंद्रीय बैंक है आरबीआई, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। और आरबीआई को हम जो है बैंकर्स ऑफ बैंक कहते हैं, यानी कि सभी बैंकों का बैंक कहते हैं, क्योंकि ये भारत का केंद्रीय बैंक है, यानी कि सभी बैंकों का ये बाप है, ठीक है। और जो बैंको सेंट्रल डी चिली है, ये जो आपका चिली देश है, ठीक है, तो उसका ये केंद्रीय बैंक है, यानी कि सेंट्रल बैंक है। और इसके गवर्नर मारियो मार्सेल को भी हाल ही में गवर्नर ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला है 2022 के लिए। अगला है कि उत्तर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने, सबको पता है, योगी बाबा जो है उत्तर प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं दोबारा, यानी कि इनका दूसरा कार्यकाल है। इन्होंने कुछ रिकॉर्ड्स बनाए हैं, मैं आपको वो चीज़ें बताने वाला हूँ। देखिए, हाल ही में योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम में अपने दूसरे कार्यकाल के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। और देखिए, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम तो बता देंगे, एग्जाम में पूछेगा कि इस बार किनको किनको जो है उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। तो देखिए, केशव प्रसाद मौर्य तो बने ही हैं, साथ में ब्रजेश पाठक एक नया नाम आ गया है उप मुख्यमंत्री के रूप में। तो केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक ये उप मुख्यमंत्री बने हैं यूपी के, यानी कि उत्तर प्रदेश के। देखिए, बिहार में जो चुनाव हुआ था तो इसमें एक चीज़ ये पूछा जाएगा कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो चार सौ, देखिए चार सौ चार सीटें हैं, लेकिन एक सीट पे चुनाव नहीं होता है, उस पर किसी एंग्लो इंडियन को जो है मनोनीत किया जाता है, बाकी 403 सीटों पर चुनाव होता है। तो उत्तर प्रदेश में अगर पूछा जाए कभी भी कि विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो 403 प्लस एक यानी कि 404 सीटें हैं, इसको याद रखिएगा। और 403 पे केवल चुनाव होता है, एक व्यक्ति जो है एंग्लो इंडियन मनोनीत होता है राज्यपाल के द्वारा। देखिए, उत्तर प्रदेश की राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल, ठीक है, इन्होंने भी हाल ही में योगी जी को शपथ दिलाई थी। देखिए, बिहार में जो चुनाव हुआ था 403 सीटों पर, इसमें 274 सीटें भारतीय जनता पार्टी की जो गठबंधन है इसने जीती थी, यानी कि एनडीए ने जीता था। याद रखिएगा कितनी सीटें जीती थी एनडीए ने, 274 सीटें, जो कि राज्य में लगातार दूसरी बार सरकार बनाने वाली तीन दशकों में पहली पार्टी बन गई है। देखिए, यहाँ एक एक लाइन में एक एक प्रश्न छिपा हुआ है, ठीक है, ध्यान सुनते रहिएगा। देखिए, एक खास बात यह रही इस बार की चुनाव में, योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व वाली जो भाजपा सरकार है इसने अपनी वापसी के साथ इतिहास रच दिया है, क्योंकि सैंतीस वर्षों में यानी कि सैंतीस सालों में कोई अन्य मुख्यमंत्री राज्य में सरकार को दोहराने में सक्षम नहीं रहा। यानी कि अब तक सैंतीस साल हो गए, किसी भी मुख्यमंत्री ने अपना दोबारा जो है मतलब एक कार्यकाल चल रहा है वो खत्म होने के बाद दूसरा चुनाव लगातार जीता हो, तो लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री बनकर योगी जी ने जो है इतिहास रच दिया है। तो यहाँ पे ये जितने फैक्ट हैं सबको याद करना पड़ेगा, खासतौर से विधानसभा सीट, उप मुख्यमंत्री का नाम और मुख्यमंत्री का नाम तो पता ही है।
अगला कि हाल ही में किस देश के काले गैंडे या ब्लैक राइनो को बचाने के लिए विश्व बैंक के द्वारा पहला वन्यजीव बांड जारी किया गया? तो देखिए जो ये वन्यजीव बांड है जारी किया गया है दक्षिण अफ्रीका में पाए जाने वाले जो काले गैंडे यानी कि ब्लैक राइनो है उनको बचाने के लिए। देखिए हाल ही में विश्व बैंक का जो ब्रांच है International Bank for Reconstruction and Development, जिसको आईबीआरडी कहते हैं। तो देखिए जो विश्व बैंक का आईबीआरडी है इसने ब्लैक राइनो की लुप्त प्राय प्रजातियों के संरक्षण के लिए दक्षिण अफ्रीका के प्रयासों का समर्थन करने के लिए वन्य जीव संरक्षण बांड यानी कि वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड जारी किया है। देखिए जो वन्य जीव संरक्षण बांड है इसको राइनो बॉन्ड यानी कि देखिए राइनो का मतलब हो गया गैंडा, ठीक है, राइनोसोरस बोलते हैं, तो राइनो बॉन्ड इसको इसीलिए नाम दिया गया है। तो जो वन्य जीव संरक्षण का ये बॉन्ड है इसको राइनो बॉन्ड के रूप में भी जाना जाता है और ये पाँच साल का 150 मिलियन डॉलर का सतत विकास बॉन्ड है। इसमें वैश्विक पर्यावरण सुविधा से संभावित प्रदर्शन भुगतान शामिल है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने श्रीनगर में खाड़ी देशों के निवेश शिखर सम्मेलन को संबोधित किया? तो देखिए जो मनोज सिन्हा है जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं यानी कि उप राज्यपाल हैं जम्मू कश्मीर के, इन्होंने हाल ही में श्रीनगर में खाड़ी देशों के निवेश शिखर सम्मेलन को संबोधित किया था। और देखिए जम्मू कश्मीर के जो उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हैं इन्होंने जो है इसको मतलब इस निवेश शिखर सम्मेलन को इसलिए इनवाइट किया है ताकि जो खाड़ी देश हैं वो आएँ और जम्मू कश्मीर में निवेश करें ताकि रोजगार के अवसर उत्पन्न हो, ठीक है। और इसका मुख्य उद्देश्य जो आपके विदेशी व्यापार प्रतिनिधि हैं उनको जम्मू कश्मीर में कश्मीर के केंद्र शासित प्रदेश में निवेश के अवसरों का पता लगाने के लिए एक मंच प्रदान करना भी था, याद रखिएगा। अगला कि हाल ही में किस तारीख को असम राइफल्स का स्थापना दिवस यानी कि raising day of the Assam Rifles मनाया गया? तो देखिए असम राइफल्स का स्थापना दिवस 24 मार्च को मनाया गया है। देखिए असम राइफल्स के बारे में आज मैं आपको वो चीज़ बताऊंगा जो आप सुनकर चौंक जाएंगे और आपको ज़िंदगी भर याद भी रहेगा और एग्जाम में आप बिल्कुल सही प्रश्न का उत्तर देकर आएंगे। देखिए वर्तमान में असम राइफल्स की बात करें तो असम राइफल में वर्तमान में आज की डेट तक कुल पैंसठ हज़ार एक सौ तैंतालीस कर्मचारी हैं और असम राइफल जो है वर्तमान में इसमें कुल छियालीस बटालियन है। देखिए कर्मचारियों की संख्या घटती बढ़ती रहती है लेकिन बटालियन की संख्या जो है हमेशा नहीं घटती बढ़ती रही है, उसको बढ़ाने के लिए बहुत बहुत सारे प्रावधान करने पड़ते हैं। याद रखिएगा असम राइफल में वर्तमान में कुल छियालीस बटालियन हैं और असम राइफल्स भारत का सबसे पुराना अर्धसैनिक यानी कि पैरामिलिट्री फोर्स है और इसको जो है 1835 में ब्रिटिश राज के तहत कछार लेवी के नाम से बनाया गया था। देखिए एसएससी जीडी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो एसएससी जीडी में ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है कि असम राइफल का पुराना नाम क्या था, जब इसकी स्थापना हुई थी तो ये किस नाम से हुई थी। तो देखिए 1835 में असम राइफल्स को कछार लेवी के नाम से जो है स्थापित किया गया था ब्रिटिश राज के तहत। और देखिए वर्तमान में असम राइफल्स का जो उपयोग है ये 1917 से किया जा रहा है। असम राइफल्स का आदर्श वाक्य है sentinels of the North East.
और ये प्रश्न भी एग्जाम में बहुत पूछा गया है एसएससी जीडी में और जो आपके सीएपीएफ वगैरह के एग्जाम्स होते हैं, एनडीए सीडीएस में भी। ये असम राइफल्स का आदर्श वाक्य क्या है? Sentinels of the North East. आठवां प्रश्न है कि डीआरडीओ के द्वारा 23 मार्च 2022 को सतह से सतह पर मार करने वाली किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? तो देखिए अभी हाल ही में ब्रह्मोस मिसाइल का परीक्षण 23 मार्च को किया गया है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से। देखिए एग्जाम में पूछता क्या है, एग्जाम में पूछेगा डेट और तारीख, मतलब किस तारीख को कौन से मिसाइल का परीक्षण कहाँ से किया गया। तो ये तीनों चीज़ें आपको इस एमसीक्यू में दिख रही हैं कि 23 मार्च को जो है डीआरडीओ ने परीक्षण किया है ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से। देखिए जो ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल है ये mid range ramjet supersonic cruise missile है। इसको भारत का जो defence research and development organisation यानी कि डीआरडीओ है और रूस का जो आपका एनपीओ मशीनोस्ट्रोयेनिया है इसके द्वारा जो विकसित किया गया है। और एक खास बात है देखिए जो ब्रह्मोस मिसाइल है इसमें जो है ब्रह्म और इसमें जो है मोस, ठीक है, तो ब्रह्म और मोस को प्लस करके बनाया गया है ब्रह्मोस, ठीक है। तो ये दो क्या है, नदियां हैं। देखिए भारत में एक ब्रह्मपुत्र नदी बहती है और रूस में जो है एक मास्को नदी बहती है, ठीक है। तो इस मिसाइल का जो नाम है ये भारत की दो प्रमुख नदियों ब्रह्मपुत्र और मास्को के नाम पर रखा गया है। आठवां नौवां प्रश्न है कि भारतीय मूल की किस कंपनी ने फीफा विश्व कप 2022 की स्पॉन्सरशिप हासिल कर ली है? देखिए भारत के लिए एक बहुत ही गौरव का क्षण है, बहुत ही प्राउड की बात है कि जो बायजूस है जो कि एक एजुकेशन कंपनी है, तो इसने भी हाल ही में फीफा विश्व कप 2022 की स्पॉन्सरशिप जो है इसको हासिल कर लिया है। देखिए आपको बता दें कि जो फीफा विश्व कप 2022 होगा ये 21 नवंबर 2022 से 18 दिसंबर 2022 तक कतर में खेला जाएगा। ये चीज़ भी एक प्रश्न के रूप में एग्जाम से अलग से बन सकता है कि फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा और कब होगा। तो फीफा विश्व कप 2022 जो है, जो फुटबॉल चैंपियनशिप है, इसका आयोजन 21 नवंबर 2022 से 18 दिसंबर 2022 तक कतर में होगा। याद रखिएगा इसको अगर एक नंबर चाहिए तो, और इस बार सिलेक्शन चाहिए तो। और देखिए इसके साथ ही जो आपका बायजू है ये फीफा विश्व कप को पूरी दुनिया में स्पॉन्सर करने वाली एडटेक कंपनी बन गई है और फीफा वर्ल्ड कप के साथ जुड़ने के साथ बायजू युवाओं को शिक्षा से जुड़े कंटेंट भी देगी। वैसे भी शिक्षा से जुड़े कंटेंट ही देती है बायजूस, ठीक है। और भारत की नंबर वन एजुकेशन कंपनी भी है जो ऑनलाइन शिक्षा देती है। तो भारतीय मूल की कंपनी बायजूस जो है फीफा विश्व कप 2022 की स्पॉन्सरशिप ने हासिल कर ली है। अगला प्रश्न हमारा है कि ऑस्ट्रेलिया के कौन से खिलाड़ी टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज 8000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? तो देखिए स्टीव स्मिथ जो है ये सबसे तेज 8000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। और आपको बता दूं ऑस्ट्रेलिया के जो टेस्ट कप्तान है स्टीव स्मिथ, ठीक है, तो इन्होंने इस 8000 रन बनाने के मामले में श्रीलंका के पूर्व कप्तान कुमार संगकारा को पीछे छोड़ दिया है। और स्टीव स्मिथ जो है उन्होंने भी हाल ही में जो पाकिस्तान का लाहौर है वहाँ पर जो टेस्ट मैच चल रहा है तो लाहौर टेस्ट की दूसरी पारी में हसन अली की गेंदों पर चौका लगाकर ये जो सबसे तेज 8000 रन बनाने वाले खिलाड़ी का जो गौरव है, इसको रिकॉर्ड है, इसको बनाया है। याद रखिएगा स्टीव स्मिथ जो कि ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर हैं, ये, ये टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में यानी कि टेस्ट मैचों में सबसे तेज 8000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। इन्होंने श्रीलंका के कुमार संगकारा का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। तो ये थे आपके आज के सभी धमाकेदार, सभी ब्लास्ट वाले प्रश्न। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे, इससे आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। देखिए पहला प्रश्न है कि विश्व क्षय रोग दिवस यानी कि वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे कब मनाया गया, बताइए। साथ में भी बना, बताना है कि टीबी नामक जो बीमारी है यानी कि क्षय रोग नाम की जो बीमारी है ये किस जीवाणु के कारण होती है। कल के वीडियो मैंने बताया था, नहीं पता तो देखिए उसको रिवाइज कर डालिएगा। और देखिए बहुत सारे बच्चे मैसेज करते रहते हैं WhatsApp पे कि सर Yearly Current Affairs की PDF की LINK कहाँ से मिलेगी। तो देखिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में LINK दी गई है, वहाँ पे क्लिक करके आप उसको ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और पूरे 2021 के Current Affairs को जनवरी से लगाए दिसंबर तक के सभी Current Affairs को रिवाइज कर सकते हैं। तो उसको कर लीजिएगा, केवल सौ रुपये की PDF है, उतना तो आप जो है फालतू खर्चा कर देते हैं पेट्रोल में। तो इस सौ रुपये से आपकी ज़िंदगी बन सकती है, तुरंत परचेज कीजिए। दूसरा प्रश्न है कि एबल पुरस्कार 2022 किसे दिया गया, बताइए। और अगला प्रश्न है कि कार्बन तटस्थ खेती के तरीकों को पेश करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना, बताइए। और अगला कि हाल ही में कौन पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट बन गए हैं, नाम बताइए इनका। और पांचवा कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक 220 नए हवाई अड्डे बनाने का लक्ष्य रखा है, बताइए। और हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन अपडेट के सही उत्तरों की। देखिए का पहला प्रश्न था कि बिहार दिवस कब मनाया गया, तो देखिए बिहार दिवस को हमने सेलिब्रेट किया 22 मार्च को, और क्यों किया ये मैंने परसों बताया था, परसों का वीडियो देख लीजिएगा। अगला प्रश्न था कि हाल ही में कौन उत्तराखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने हैं, तो देखिए इनका नाम है पुष्कर सिंह धामी। और तीसरा था कि मार्च 2022 में कौन सा देश दुनिया का सबसे गर्म देश बन गया था, तो देखिए कुवैत जो है दुनिया का सबसे गर्म देश रहा मार्च 2022 में। और अगला था कि हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति शहाबुद्दीन अहमद का निधन हो गया, तो देखिए शहाबुद्दीन अहमद बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति थे। और पांचवा था कि I Q air 2021 विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन है, तो देखिए ये राजधानी दिल्ली है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जितने भी मेरे सोशल मीडिया के LINK है वहाँ पे क्लिक कीजिए, इनको ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you and have a nice day.